क्या आपने कभी Bitcoin YSL की है अगर आपको यह सब नहीं आता है अगर आपको क्रिप्टो टेडिंग नहीं आती है इस वड़े मैं आपको सिखाऊंगा आप Bitcoin YSL कैसे कर सकते हो और आप एक भी पैसा अपनी जेब से नहीं लगाएंगे देखो आप मैंसे बहुत सारे लोग क्रिप् कर सकते हो पहले कुछ बाते मैं आपको बताना चाहता हूँ देखो आपके मन में बहुत सारे क्रिप्टो टेडिंग के रिलेटर कुछ लोग मुझे से पूछते हैं हलाल है या हराम है आपके सभी क्रिप्टो के जवाब मैं Facebook लाइब स्ट्रेम पर देदूंगा नेक्स सेट सकते हो तो डेट याद रखना नेक्स सेटेडे को लाइब स्ट्रेम पर हम क्रिप्टो टेडिंग के बारे में बात करेंगे सेकंड क्रिप्टो बहुत ज्यादा वोलटाइल है आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट भी मिल सकता है और आपको बहुत ज्यादा लाज भी हो सक इसलिए विदाउट रिसर्च आप इन्वेस्ट नहीं करेंगे और थर्ड यह एप बस सीखने के लिए है इसमें बस हम सीखेंगे यह बिगनर्स के लिए सीखने के लिए बैस्ट है इसके बाद आगे की ट्रेडिंग हम इस एप में नहीं करेंगे हम दूसरी आप में करेंगे तो इस app में आप पहले पहले थोड़ा सा सीखेंगे, क्योंकि वही से आपको पैसे मिलते हैं, तो कैसे करते हैं Bitcoin Buy and Sell, चलो देखते हैं, सबसे पहले आप ये app लेशोर से डाउनलोड करेंगे, इसका नाम है Sun Crypto, मैं नीचे description में और comments में इसकी link दे दूँगा, यहाँ पर first name, फिर mobile number देना है, फिर यहाँ पर email देनी है, यहाँ पर आपको अपना password set करना है, password यहाँ पर carefully set करना, आपके password में एक special character, एक upper case character, एक lower case character, और password की length 8 होनी चाहिए, तो password यहाँ पर आप carefully set करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आप M pin set करेंगे नीचे, M pin set करेंगे, फिर यहाँ पर नीचे refer code, यह बहुत ज़्यादा important है, आपको यहाँ पर refer code देना है, वरना आपको 100 rupees नहीं मिलेंगे, refer code मैं आपको नीचे description में और comments में दे दूँगा, और video के end में भी आपको मिल जाएगा, यहाँ पर refer code दिया, और यहाँ पर फिर आप register पर किलिक करेंगे, जब आप register पर किलिक करेंगे, आपका account ready हो जाएगा, बेभी आपका mobile number और email verify हो जाएगी, OTP आ जाएगा वो आपको देना है, इसके बाद आप login पर किलिक करेंगे, यहाँ पर आप अपना email और password दे देंगे, जो आपने अभी select किया है, अभी मैं अपना login करता हूँ, आप देख सकते हैं, आपके सामने यह वाला interface खुलेगा, यह सब आपको थोड़ा सा complex लेगेगा, आपको किसी चीज़ पर यहाँ पर फोकस नहीं करना है, सबसे पहले आपके यहाँ पर ऊपर आएगा KVC, आपको KVC करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको option मिलेगा KVC करने का, तो उस पर आप किलिक करेंगे, या आप नीचे यहाँ पर profile पर किलिक कर सकते हो, आपके account में 100 रुपे आजाएंगे, वो 100 रुपे कहाँ पर आजाएंगे मैं आपको भी दिखाता हूँ, जब तक आपका KVC अपरू होता है, तब तक आपको क्या करना है, simply यहाँ पर back पर आएंगे, यहाँ पर banking and payment options पर आप किलिक करेंगे, banking and payment options पर आप किलिक करेंगे, यहाँ पर आप अपना bank account एड़ करेंगे, देखो, bank account आपको अपना carefully एड़ करना है, वही bank account आपको एड़ करना है, जिससे आप यहाँ से पैसे deposit करेंगे, या जिसमें आप पैसे receive करना चाहते हो, मतलब आपको बस अपना bank account यहाँ पर देना है, किसी भी crypto trading app में, आपको किसी और का bank account नहीं देना होता है, फिर problem उस होती है, आपको बस अपना bank account यहाँ पर देना है, वो भी verify हो जाएगा, उसमें बस 5 मिट लगेंगे, तो आपका KYC और bank account डेड़ी है, आपके 100 रुपे आएंगे, यहाँ पर, मैं आपको दिखाता हूँ, आप यहाँ पर portfolio पर click करेंगे, तो जो आपने अभी mpin रखा, वो यहाँ पर मांगेगा, जैसे मैं यहाँ पर दे रहा हूँ मेरा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, पूरा list है, देखो, अभी bitcoin यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगा, शायद मैं इसको zoom in करता हूँ, तो 151 रुपीज है मेरे पास bitcoin में, मतलब मेरे पास 1500 रुपे की bitcoin है, आपके पास 100 रुपे की bitcoin होगी, जब आप KYC complete करेंगे, देखो, अब आपके पास इसमें bitcoin है, पैसे नहीं है, bitcoin है, bitcoin को sell करना है, तो यहाँ पे आप सीखेंगे bitcoin को sell कैसे करते है, आप अभी इसको hold भी कर सकते हो, देखो, में भी क्या हो सकता है यहाँ पे, जब आप KYC करेंगे, तो यहाँ पे बस 99.82 रुपीज होगे, क्योंकि उस टाइम पे, देखो, crypto market बहुत volatile होता है, bitcoin की price उपर नीचे होते रहती है, तो यहाँ पे 99.98 ऐसा होगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, जब bitcoin की price उपर जाएगी, तो वो 100 रुपीज हो जाएगा, ठीक है, तो आपको क्या करना है, simply यहाँ पे back पे click करेंगे, और यहाँ पे आप देख सकते हो, number one पे है, BTC, BTC मतलब bitcoin, bitcoin की price आप देख सकते हो, 23, 24 lakh के आसपास है, लेकिन आपके पास कितनी bitcoin है, 100 रुपे की bitcoin, तो आपको क्या करना है, simply यहाँ पे BTC पे click करना है, BTC पे click किया, देखो यहाँ पे आप chart पे focus नहीं करना है, यह बिल्कुल basic level का chart है, बस एक line है, future में हम इसमें trading नहीं करेंगे, हम दूसरी app में trading करेंगे, लेकिन यहाँ पे beginners के लिए easy है, मैं आपको दिखाता हूँ क्यों easy है, देखो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नीचे sell पे click करना है, sell पे click किया, आपको बोलेगा amount enter करो, आपके पास 100 रूपे की BTC है, तो आप यहाँ पे 100% देंगे, मेरे पास है BTC 0.000063 BTC है मेरे पास, मतलब part fraction of bitcoin है मेरे पास, इनको हम सतोशीज कहते हैं, 100% मतलब जितनी bitcoin है मेरे पास, मैं पूरा का पूरा बेजना चाहता हूँ, अगर आप 50% पे click करेंगे, तो इसका मतलब है जितनी bitcoin अभी मेरे पास है, मैं उसमें से 50% बेजना चाहता हूँ, अभी मैं 100% bitcoin बेजना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे 100% पे click करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो आप 1500 रुपे की मैं bitcoin sell कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं नीचे pay पे click करूँगा जब pay पे click करेंगे यहाँ पे मुझसे mpin मांगेगा मैं फिर से mpin दूँगा आप देख सकते हो order fill successfully मतलब मैंने यहाँ पे bitcoin sell की है इतना आसाम होता है इस पे bitcoin sell करना फिर आपके यह पैसे portfolio में आएंगे देखो आपको क्या करना है simply back पे click करना है और यहाँ पे portfolio पे नीचे click करना है portfolio पे click किया तो यहाँ पे मैं फिर से mpin दूँगा यह बार-बार empty-n मांग रहा है तो अब आप देख सकते हैं मेरी balance है 147 rupees अभी मेरे पास bitcoin नहीं है मेरे पास पैसे है मैं इनको withdraw कर सकता हूँ simply withdraw पे click करूँगा तो यहाँ पे मैं अपना bank account select करूँगा यहाँ पे amount दूँगा 1500 rupees है मेरे पास जब मैं proceed पे click करूँगा तो 10-20 minute के बाद यह मेरे account में आ जाएंगे तो इस तरह से हम bitcoin sell कर सकते हैं अब अगर आपको for example buy करनी है कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ simply back पे click करेंगे और हम market में वापस आएंगे देखो BTC है यहाँ पे price क्या है इसकी 23 lakh 24 lakh है आसपास तो यहाँ पे इस पे click करेंगे अब अगर इस टाइम हमें buy करना है तो हम यहाँ पे simply buy पे click करेंगे तो buy पे click करेंगे same मेरे पास कितने पैसे है 1500 रुपे मैं 100% 1500 रुपे मैं bitcoin buy करना चाता हूँ तो मुझे इतने BTC मिलेंगे 0.00062 BTC मुझे मिलेंगे तो यहाँ पे मैं pay pay click करूँगा यहाँ पे mpin दूँगा आप देख सकते हैं मैंने bitcoin buy की है तो इतना आसान होता है इस app पे bitcoin buy या sell करना फिर आप क्या कर सकते हैं कोई और यहाँ पे coin buy कर सकते हैं XRP buy करेंगे XRP बिल्कुल ऐसे ही buy करेंगे buy करने हैं तो buy pay click करेंगे sell करने हैं तो sell पे click करेंगे आप कुछ दिनों के लिए इसको carefully देखेंगे जब bitcoin की price हो जाएगी 25 lakh रुपीज तो आप देखेंगे आपके portfolio में कितनी balance होगी अभी मेरे पास है 150 रुपीज के आसपास जब इसकी price बढ़ेगी यहाँ पे मेरे portfolio में भी balance बढ़ती जाएगी जब bitcoin की value कम हो जाएगी तो मेरे portfolio में भी balance कम होती जाएगी तो ऐसे ही crypto में आपको जब आप कुछ दिनों के लिए इसको use करेंगे आपको समझ आ जाएगा खुद ही तो without investment आप यहाँ पे bitcoin buy या sell करना सेख जाएंगे देखो मैं अपने trades आपके साथ share करूँगा YouTube पे shots में कौन सी coin में buy करूँगा, sell करूँगा वो मैं आप से जुरू share करूँगा लेकिन पहले मैं आपको सिखाना चाता हूँ तो like stream पे आजाना आपके सारे questions लेके इस वीडियो को आपने friends के साथ भी share कर दो like तो आपने किया ही होगा page को follow करो और journal को subscribe करो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए take care